हेलो एवरीवन, आशा करता हूँ आप लोग मस्त होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। आज के वीडियो से हम कक्षा 10 की जो गणित है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं और आज इस One Shot Video में हम Prashnavali 1.1 कक्षा 10 की जो गणित है उसे सॉल्व करेंगे और यहाँ से एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। 100% गारंटी है कि 2 नंबर में एक प्रश्न तो आएगा ही आएगा। तो बिना किसी देरी के पहले क्वेश्चन को आ जाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए और उसकी मदद से हमें 135 और 225 का एचसीएफ निकालना है। देखो एल्गोरिथम क्या होता है, एल्गोरिथम होता है एक प्रोसेस, एक चरण जो किसी चीज को हम ज्ञात करने के लिए लगाते हैं, उसे हम एल्गोरिथम कहते हैं। और यहाँ जो एल्गोरिथम यूज हम करेंगे वो है यूक्लिड विभाजन प्रमेय। यूक्लिड विभाजन प्रमेय में पता है क्या एल्गोरिथम यूज होता है? अगर मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, एक सेकेंड। अगर आपके पास दो धनात्मक संख्या है, दो धनात्मक संख्या, एक ए है और एक बी, दो धनात्मक संख्या है, जहां ये जो ए है ना वो बी से बड़ी हुई है, बड़ी है, तो हम क्या कर सकते हैं, ए को ऐसे लिख सकते हैं, ए जो होता है वो होता है बी क्यू प्लस आर के बराबर होता है और ये आर होता है शेषफल, इस आर का मान हमेशा बी से छोटा होता है और जीरो या जीरो से बड़ा होता है। इसे हम कहते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय, ठीक है। आप कहोगे सर ए क्या है, बी क्या है, क्यू क्या है, आर क्या है? तो ये जो क्यू होता है ये होता है भागफल, क्यू क्या होता है बच्चों, भागफल, और ये जो आर होता है ये होता है शेषफल, ठीक। अब देखिए इसी एल्गोरिथम का हम प्रयोग करेंगे और क्या निकालेंगे, एचसीएफ निकालेंगे। तो एग्जाम में कैसे लिखना है, बिल्कुल जैसे मैं लिखूंगा ऐसे ही लिखना, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले यहाँ आपको बताना है कि भैया कौन सी संख्या बड़ी है, कौन सी संख्या छोटी है। सबसे पहले बता देंगे कि 225 जो है वो बड़ी है 135 से, ठीक है, ये हमने बता दिया। उसके बाद देखिए फिर यहाँ लिखेंगे यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन प्रमेय से, ठीक है। ये लिखने के बाद क्या होता है, देखो आप थोड़ा एडवांस वे में भी लिख सकते हो, यहाँ लिख दो चरण करके लिख दोगे, स्टेप लिख दोगे तो और अच्छा लिखेगा और अच्छा दिखेगा। चरण वन में आपको क्या करना है कि जो बड़ी संख्या उसको बाईं तरफ रखना है और जो छोटी संख्या बराबर उसको दाईं तरफ रखना है, बड़ी वाले को इस तरफ, छोटी वाले को इस तरफ। अब आपको क्या करना है, जो हम भाग देते हैं, कई बच्चे इस भाग को ना पीछे रफ कॉपी में कर दें, रफ में कुछ भी नहीं करना भाई, कोई चोरी चो, चोरी नहीं कर रहे हो क्या, चोरी कर रहे हो यहाँ पर, नहीं कर रहे हो, तो पीछे क्या करना भाई, कॉपी होगी ना आपके, यहीं बगल में ही लिखना है। सबसे पहले क्या करना है, 135 से आपको भाग देना है 225 में, ठीक है, ये हमें भाग देना है। भाग देने का नियम क्या है भैया, यहाँ तीन संख्या है, इधर भी हमें तीन संख्या लेनी पड़ेगी। एक सौ पैंतीस एक कम एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस दो सौ सत्तर। भाग देने का नियम क्या होता है, या तो वही संख्या है या उसके थोड़ा कम हो, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं ले सकते। तो एक बार जाएगा एक सौ पैंतीस एक कम एक सौ पैंतीस, घटाएंगे पाँच में से पाँच घटाएंगे जीरो, और बारह में से तीन घटाएंगे नौ बचेगा, तो कितना बचा नब्बे। अब एक सौ पैंतीस के पहाड़े में नब्बे तो नहीं आ सकता, यानी कि शेषफल हमारा नब्बे है। कितनी बार भागफल गया, एक बार, यहाँ आ जाएगा एक, और शेषफल कितना आया नब्बे। देखो हमें तब तक हल करना होता है जब तक कि शेषफल जीरो ना आ जाए, यह है एल्गोरिथम। ठीक, अब दूसरे चरण में आ जाओ, चरण नंबर टू। चरण टू में क्या होगा, स्टेप टू में कि भैया इस संख्या को और इस संख्या को लेनी है आपको। ठीक है, अब यहाँ एक सौ पैंतीस आ जाएगा और यहाँ नब्बे आ जाएगा। अब नब्बे से आपको भाग देना है एक सौ पैंतीस में। ठीक है, तो नब्बे एकम नब्बे घटाओगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, पैंतालीस। कितना आ जाएगा पैंतालीस। ठीक, कितनी बार गया, ये भी एक ही बार गया, और शेषफल कितना बचा पैंतालीस। ठीक, क्या शेषफल जीरो आया भैया? बिल्कुल भी जीरो नहीं आया। अच्छा, जीरो जब तक ना आए तब तक हमें करते रहना है। चरण नंबर तीन भी आ जाओ। चरण नंबर तीन में हमें क्या करना है, अब की बार नब्बे इधर आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा पैंतालीस। पैंतालीस से भाग देना है नब्बे में। ठीक है, पैंतालीस दूनी नब्बे घटाओगे, शेषफल क्या आ गया आपका, शून्य आ गया। तो पैंतालीस दूनी नब्बे, शेषफल आ गया शून्य। अब यहीं हमें रुक जाना है, यहीं हमें रुक जाना है। अब आपको देखना है वो अंतिम संख्या जिससे आपने भाग दिया था और आपको शेषफल क्या मिला है, जीरो मिला है। तो अंतिम संख्या हमने किससे भाग दिया था, पैंतालीस से, और शेषफल में कितना मिला, जीरो, यानी कि हमें हमारा एचसीएफ कितना मिल जाएगा, फोर्टी फाइव, पैंतालीस मिल जाएगा। ठीक है, अतः अतः जो एचसीएफ होगा किसका, दो सौ पच्चीस, ठीक है, दो सौ पच्चीस और एक सौ पैंतीस का, वो होगा पैंतालीस। कितना होगा बच्चों, वो होगा पैंतालीस। और ये हमें हमारा उत्तर आराम से मिल जाएगा। आप स्क्रीनशॉट लेके अपना नोट्स भी बना सकते हैं। और ये क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस क्वेश्चन को बोर्ड एग्जाम में कई बार पूछा गया है, कई बार। और इस टॉपिक पे एक क्वेश्चन दो नंबर में या फिर तीन नंबर में आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। अगर ना आया ना, मेरा नाम बदल के कुछ भी रख दो, मेरे नाम पे तुम केस कर दो, जो मर्जी वो कर दो, क्योंकि ये टॉपिक ऐसा है जो हर साल आता है भाई, हर साल आता है, हर बार आता है। अगर ये सीख गए तो आप सोच लो कि मेरे दो नंबर पक्के हो गए। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। NCERT का प्रश्न है, फिर से वही, हमें क्या करना है कि जो बड़ी संख्या है, चूंकि हमारे पास संख्या क्या है तीन आठ दो दो ज़ीरो। ये जो संख्या है वो एक सौ छियानबे से बड़ी है। पहले कौन सी संख्या बड़ी है हम वही दिखाते हैं, ये हमने दिखा दिया। अब हम क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन प्रमेय से। ठीक है बच्चों, मैंने पूरी गणित पढ़ा रखी है, एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लें, पूरी गणित पढ़ा रखी है। अब ये जो क्वेश्चन है बहुत ही शानदार जानदार क्वेश्चन है। बड़े वाले को हम इस तरफ रखेंगे तीन आठ दो दो जीरो और छोटे वाले को इस तरफ। देखो अब हमें क्या करना है, एक सौ छियानबे से भाग देना है, इसमें तीन आठ दो दो जीरो में। ठीक है, ये हमारा हमारा ये चीज़ है। अब देखो बच्चों, यहाँ तीन संख्या, यहाँ पे भी तीन संख्या लेंगे, एक सौ छियानबे दूनी करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, तो एक सौ छियानबे कम एक सौ छियानबे बार ही जाएगा, दो बार में ज़्यादा हो जा रहा है तो हम नहीं ले सकते। ठीक है, घटाएंगे, बारह में से छः घटाएंगे छः बचेगा, सात में से नौ घटाएंगे कितना बचेगा, आठ बचेगा, और दो में से घटाएंगे एक बचेगा, एक सौ छियासी बच जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ से हासिल उतरता है दो, तो अट्ठारह सौ के आसपास है और ये दो सौ के आसपास है, नौ दूनी अट्ठारह, तो आइडिया लग गया कि भैया नौ बार तो चला जाएगा क्योंकि अट्ठारह सौ से भी ज़्यादा है यहाँ पर। नौ छक नौ छक चौवन है ना, नौ छक चौवन, चौवन का क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, चौवन का चार, हासिल लगा पाँच। फिर देखो नौ नम इक्यासी, इक्यासी और पाँच छियासी, हासिल लगा आठ, और नौ एक कम नौ और आठ कितना हो गया सत्रह, घटाओगे बारह में से चार घटाएंगे आठ बचेगा। ठीक है, और पंद्रह में से छः घटाएंगे नौ बचेगा, इतना ही बचेगा और पीछे से जीरो आ जाएगा। ठीक, अब ये कितनी बार जाएगा, हज़ार के आसपास है, यहाँ दो सौ के आसपास आइडिया लग रहा है, पाँच बार तो जाएगा। पाँच छंग तीस, हासिल लगा तीन, पाँच नम पैंतालीस, पैंतालीस और तीन अड़तालीस, हासिल लगा चार, पाँच कम पाँच और चार नौ, तो शेषफल क्या आ गया जीरो। देखो ये क्वेश्चन एक ही स्टेप में हल हो गया है, एक ही बार में। कितनी बार भागफल किया था हमारा, एक सौ पचानवे बार, और शेषफल हमारा क्या बचा, जीरो। इसी वजह से क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। वो आखिरी संख्या जिसे तुमने भाग दी थी और तुम्हें शेषफल क्या मिला है, जीरो, तो वही आखिरी संख्या हमारी क्या होती है, एच सी एफ। तो यहाँ लिख देंगे अतः, अतः जो हमें हमारा एच सी एफ मिलेगा, ठीक है, किसका, तीन आठ दो दो जीरो और एक सौ छियानबे का, वो हमें मिल जाएगा कितना, एक सौ छियानबे। ठीक है जी, तो ये प्रश्न हमें हमारा आराम से मिल गया, आराम से सॉल्व हो गया। ठीक, कोई दिक्कत या कोई परेशानी नहीं हुई होगी।
ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मतलब एक तो आएगा ही आएगा भाई, ये मा, मान के चलो आना ही आना है, निश्चित है। फिर से वही काम करना है हमें। तो यहाँ सबसे पहले बता देंगे कि भैया ये जो संख्या है आठ सौ सड़सठ, आठ सौ सड़सठ दो सौ पचपन से बड़ा है, ठीक है। फिर यहाँ लिख देंगे यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन से, ठीक है, यूक्लिड विभाजन से। पहले स्टेप में क्या आ जाएगा, पहले स्टेप में आ जाएगा जो बड़ा है वो इधर आठ सौ सड़सठ और छोटा वाला इस तरफ दो सौ पचपन। हमें भाग देना है, सो भाग देंगे इधर दो सौ पचपन से हमें भाग देना है आठ सौ सड़सठ में। तो ये ढाई सौ के आसपास है, साढ़े सात सौ होता है तीन बार में, तो तीन बार तो जाएगा ही जाएगा। तीन से तीन पच्चे पंद्रह, इसमें गुणा करना है, हासिल लगा एक, तीन पच्चे पंद्रह और एक सोलह, फिर से हासिल लगा एक, तीन दूनी छः और एक सात, घटा देंगे, सात में से पाँच घटाएंगे दो, यहाँ आ गया जीरो, यहाँ एक सौ दो, ठीक है। तो कितनी बार गया बच्चों, ये गया तीन बार और शेषफल क्या बचा एक सौ दो। हमें तब तक करना होता है जब तक शेषफल जीरो ना आ जाए। तो अब हमें क्या करना है भैया, अब हमें फिर से लेना पड़ेगा इसको और इसको, ठीक है। स्टेप नंबर टू में आ जाओगे, टू में क्या लिखेंगे, हाँ दो सौ पचपन अब की बार इधर आ जाएगा और एक सौ दो हमारा इधर आ जाएगा, ठीक है। एक सौ दो में भाग देना है इसका दो सौ पचपन में, तो दो बार जाएगा, तीन बार में ज़्यादा हो जाएगा, दो दूनी चार, दो गुणा जीरो जीरो, दो एक कम दो, घटाएंगे पाँच में चार घटाएंगे एक, इक्यावन। कितना बचा इक्यावन। कितनी बार गया भाई गुणा, दो बार भाग गया और कितना बचा इक्यावन बचा। क्या शेषफल जीरो आया? शेषफल जीरो आया? नहीं आया। तो फिर से हमें अगले स्टेप में क्या करना होगा, इधर हमारा क्या आ जाएगा एक सौ दो आ जाएगा और इधर हमारा क्या आ जाएगा बच्चों इक्यावन आ जाएगा। हमें फिर से क्या करना है, भाग देना है, इक्यावन से भाग देना है एक सौ दो में, इक्यावन दूनी एक सौ दो, घटाएंगे तो शेषफल क्या आ गया जीरो। कितनी बार गया, दो बार, और शेषफल क्या आ गया जीरो। जब शेषफल आ जाए वहीं रुक जाओ, ठीक है। शेषफल जीरो के ऊपर वाला ही हमारा एचसीएफ होता है। वो अंतिम संख्या जिससे आपने भाग दिया और आपको शेषफल जीरो मिला है, वो संख्या आपकी क्या कहलाती है, एचसीएफ कहलाती है। अतः जो एचसीएफ होगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा इक्यावन। आपका जो एचसीएफ हो जाएगा बच्चों वो कितना हो जाएगा, इक्यावन हो जाएगा।
ठीक है जी, आराम से बन गया, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, और ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर आएगा ही आएगा। आगे बढ़ते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया ना, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, और आर का मान क्या होता है, बी से हमेशा छोटा होगा या जीरो या जीरो से बड़ा होगा। तो उस चीज़ को ना मैं पहले एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। मैंने अभी आपको एक बताया था कि ए बराबर जो क्या होता है, बी क्यू प्लस आर होता है। इस आर का मान हमेशा बी से छोटा होता है और जीरो या जीरो से बड़ा होता है, ये मैंने अभी आपको बताया था। अब मैं आपको एग्जाम्पल ले लेता हूँ, जैसे मान लो एक उदाहरण लेते हैं, ठीक है। कॉपी में लिख लेना ये सब जो भी मैं लिखवा रहा हूँ। मैंने एक ले लिया, एक संख्या ले ली बारह और एक संख्या ले ली मैंने पाँच। तो देखो आपको क्लियरली दिख रहा है भैया कि ये हमारा ए है और ये हमारा बी है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, छोटे वाले से ना बड़े वाले में भाग देना है। पाँच दूनी दस, शेषफल कितना बचा दो, ठीक है, शेषफल कितना बचा दो बचा। अब देखो इसको मैं लिख सकता हूँ कैसे, ए के जगह पे बारह है, बी के जगह पे पाँच है, कितनी बार गया दो बार गया, और शेषफल कितना बचा दो। देखो जो शेषफल जिससे आपने भाग दिया ना हमेशा उससे छोटा होगा, आर का मान जिससे आप भाग दोगे उससे छोटा होगा या जीरो से होगा या जीरो से बड़ा होगा, जिससे आप भाग दे रहे हो उससे हमेशा छोटा होगा। अब अगर आप इस वाले हिस्से को हल करो, पाँच दूनी दस प्लस दो, दस और दो कितना हो गया बारह, इधर भी बारह है और इधर भी बारह है, ठीक है। तो ये होती है हमारी यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम प्रमेय। अब उसी चीज़ की मदद से इसको हल करना है कि दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक six q plus one, six q plus three या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है, ठीक है। बहुत ही आसान प्रश्न है, बहुत ही इजी प्रश्न है। देखो क्या करना है, सबसे पहले आप देखो, देखो यहाँ पर कौन सा फिक्स है, सिक्स सिक्स सिक्स, ठीक है। तो मान लेते हैं, माना बी, हमने बी जो धनात्मक पूर्णांक है उसको छः मान लिया। अगर बी का मान छः है तो आर के मान जो शेषफल का मान होता है वो हमेशा उससे छोटा होगा, जीरो होगा या जीरो से बड़ा होगा, लेकिन जिससे आप भाग दे रहे हो उससे छोटा होता है। अतः आर क्या हो जाएगा हमारे पास, आर शेषफल का मान हो सकता है कि जीरो हो जाए, एक हो जाए, दो हो जाए, तीन हो जाए, चार हो जाए या फिर पाँच, छः नहीं हो सकता, ठीक है। क्या छः नहीं हो सकता? बताइए कोई दिक्कत यहाँ तक? अब यहाँ लिखोगे अतः, अतः यूक्लिड।
लेम्मा से। लेम्मा लिखना है यहाँ पर, विभाजन मत लिखना। यूक्लिड लेम्मा से क्या होता है? यूक्लिड लेम्मा ए बराबर जो होता है वो होता है बी क्यू प्लस आर, यही होता है ना। और जहाँ इस आर का मान बी से छोटा होता है और जीरो या जीरो से बड़ा होता है। हमने बी को फिक्स कर दिया है, बी को आपने क्या कर दिया, फिक्स कर दिया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न के अनुसार बी हमारे पास क्या है, छः है, सब जगह दिख रहा है, तो वो तो हमने फिक्स कर दिया। अब देखो केस क्या हो जाएगा, केस वन, हमारे पास कितने केस बनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः केस बनेंगे। लेकिन है बड़ा आसान, आपको लग रहा हो कि भाई बहुत टफ होगा, नहीं है, बहुत ही आसान प्रश्न है, बहुत ही निहायत ही आसान प्रश्न है। तो केस वन, यदि यदि आर का मान हम क्या ले लेते हैं जीरो, तो देखो ए हमारे पास क्या है, बी को आपने सिक्स फिक्स कर दिया, क्यू तो वो फिक्स ही है, और आर आपने जीरो बोल दिया, तो ए क्या आ गया, छः क्यू। क्यू हमारा क्या है प्रश्न में, पूर्णांक है। प्रश्न में क्या बोला गया है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है। अब ये चीज नोटिस करना, क्यू हमारा क्या है भाई, पूर्णांक है। अब ये जो क्यू है ये आपका सम भी हो सकता है, पूर्णांक है ना, ये आपका विषम भी हो सकता है। ध्यान से देखना, अगर सपोज करो मैंने क्यू ले लिया दो और या विषम क्यू मान लो हम मैंने ले लिया तीन, ठीक है। अब इसको देखो, इसके सामने क्या लगा, छः लगा, इसको मैंने छः से गुणा कर दिया, इसको भी मैंने छः से गुणा कर दिया, छः दूनी बारह, छः तीन अट्ठारह। तो देखो ये क्या है, सम है, ये भी क्या है, सम है। तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर क्यू हमारा कोई पूर्णांक है और उसको अगर हम किसी सम संख्या से गुणा कर देंगे, चाहे क्यू आपका सम हो या विषम हो, वो आएगा आपका सम ही। यानी कि ये जो सिक्स क्यू रूप है, किसका रूप है, ये सम रूप है। ये किसका रूप है, सम संख्या का एक रूप है। तो जैसे मैंने ये लिखा है ना, आप एग्जाम में आएगा तो ऐसे लिख के दिखा सकते हो, इससे इंप्रेशन और भी अच्छा पड़ेगा एग्जामिनर पर। एग्जामिनर को लगेगा कि भाई इसको सारा कुछ आता है, इसका नंबर मैं नहीं काट सकता, अगर काटूंगा तो मेरे मेरे मेरी जॉब ही खतरे में आ जाएगी। अगर आप सही हो, आपको पता है मैं सही करके आया हूँ, और आपका टीचर नंबर काटता है और आप उस कॉपी को रीचेक के लिए अप्लाई कर देते हो और टीचर उसमें अगर नंबर काटा है और उसका नंबर तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ उस टीचर की जॉब भी जाएगी, ठीक है। तो खुद पे बिलीव होना बहुत ज़रूरी है। कभी कभी टीचर जल्दबाजी में, हड़बड़ाहट में बच्चों के नंबर भी काट देते हैं। अगर आपको पता है मैं सही हूँ, मैं सारा कुछ सही करके आया हूँ, तो भाई अपील कर देना, कॉपी को रीचेक करवा दो, तुम्हें नंबर तो पूरे मिलेंगे ही मिलेंगे और तुम उस टीचर की गलती के लिए उसको सजा भी दिलवा सकते हो, ठीक है। तो ये केस नंबर वन हो गया। केस नंबर टू पे आ जाओ, अब देखना कि सारा कुछ आसान हो जाएगा। केस टू, केस टू क्या है, देखिए केस टू, यदि आर का मान मैं एक ले लेता हूँ, का मान क्या ले लेता हूँ, एक। तो क्या हो जाएगा देखो, ए बराबर सिक्स क्यू, आर की जगह पर मैंने क्या रख दिया, एक, आर की जगह मैंने क्या रख दिया, एक। अब आपको पता है सिक्स क्यू क्या है आपका, एक, सिक्स क्यू आपका सम संख्या है और एक क्या है आपका, विषम है। किसी भी सम संख्या में अगर विषम संख्या आप जोड़ोगे तो क्या आएगा, जैसे दो एक सम संख्या है, एक विषम संख्या, दो में एक जोड़ो विषम आएगा। किसी भी सम संख्या में अगर हम विषम संख्या जोड़ते हैं तो एक विषम संख्या ही हमें मिलती है, ठीक है। तो अर्थात यहाँ से क्या हो जाएगा, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस वन, ये हमारा क्या हो जाएगा भाई, ये हमारा हो जाएगा विषम रूप, जो कि मैं प्रूफ भी करना है एग्जाम में। नंबर टू, ये क्या हो जाएगा, विषम रूप, ऐसे लिख देना एग्जाम में। और प्रश्न में बोला भी कि जो विषम रूप होगा वो सिक्स क्यू प्लस वन का होगा, सिक्स क्यू प्लस थ्री का होगा, या फिर सिक्स क्यू प्लस फाइव का होगा। केस टू हो गया। बाकी केस सब बहुत आसान है। नंबर अगले केस पे आ जाओ, केस थ्री, ठीक है। यदि आर का मान क्या ले लेते हो, टू ले लेते हो, बहुत आसान है। तो क्या हो जाएगा, ये हमारे पास क्या है, सिक्स क्यू, आर की जगह रख दिया टू, आर की जगह क्या रख दिया भैया, हमने टू रख दिया। सिक्स क्यू क्या है, सिक्स क्यू क्या है, सम संख्या है। टू क्या है हमारा, ये भी सम संख्या है। किसी भी सम संख्या में अगर हम सम संख्या जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस टू, ये हमारा समरूप हो जाएगा। सम संख्या प्लस सम संख्या क्या होता है, सम संख्या होता है, समरूप, ठीक है। हमारे तीन केस हो गए, अभी भी हमें और तीन केस दिखाने हैं, तो थोड़ा बहुत तो मिटाना पड़ेगा अब हमें, ठीक है। यहाँ तक आ गया होगा, प्लीज़ यहाँ तक का एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, यहाँ तक का एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं थोड़ा सा मिटा लेता हूँ, है ना, जगह कम पड़ रही है। बच्चों मैंने पूरी गणित पढ़ा रखी है, पूरा विज्ञान पढ़ा रखा है, एक बार आप डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लेना। अगर आप मेरे वीडियोस देखने लगोगे ना तो आपको गणित विषय से प्यार हो जाएगा, इसकी गारंटी तो मैं ही लेता हूँ, ठीक है। फिर आप और किसी टीचर की वीडियो देखना भूल जाओगे। केस फोर, यदि आर में क्या ले लेता हूँ, आर का मान मैंने ले लिया, कहाँ तक ले लिया था, दो ले लिया था, तीन में आ जाओ केस फोर, तो ए क्या हो जाएगा, सिक्स क्यू तो है ही है, आर की जगह पे तीन आ गया। अब आप जानते हैं ये सिक्स क्यू क्या है, ये सिक्स क्यू हमारा सम है, तीन हमारा क्या है, विषम है। और आप जानते हो किसी भी सम संख्या में अगर विषम संख्या जोड़ते हैं तो वो क्या आ जाता है, वो आ जाता है विषम रूप। वो क्या होता है, वो होता है विषम संख्या। समीकरण नंबर वो हमारा तीन था, इसको हम बोल देंगे चार। फिर आ जाओगे केस फाइव में।
यदि r बराबर फोर तो a का मान क्या होगा, सिक्स क्यू, r की जगह फोर आ गया। हम जानते हैं सिक्स क्यू क्या है, सम है, चार क्या है, चार हमारा ये भी सम है, विषम लिख दे रहा था यार, सॉरी बच्चों, ठीक है। चार हमारा क्या है भाई, चार हमारा सम है, और आप जानते हो सम संख्या प्लस सम संख्या क्या होती है, सम संख्या ही होती है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा समरूप, ये हमारा क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा, ठीक। अब लास्ट केस बचा हुआ है, तो लास्ट केस यहाँ पर यदि r बराबर, ठीक है, थोड़ा सा मिटा लेते हैं, सब कुछ पढ़ा रखा है बच्चों, एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना प्लीज। देखिए लास्ट केस हमारा क्या है, केस नंबर सिक्स, अगर r का मान क्या लेता हूँ मैं पाँच, तो a बराबर क्या सिक्स क्यू, r की जगह मैंने पाँच रख दिया, सिक्स क्यू क्या है सम, और पाँच क्या है विषम, सम संख्या में विषम संख्या जोड़ने पर क्या आ जाता है बच्चों, विषम संख्या आ जाता है। तो ये हो गया सिक्स क्यू प्लस फाइव, समीकरण नंबर ये हो गया छठा, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया विषम रूप, ये हमारा क्या हो गया विषम रूप। अब आप यहां तक हो गया, लास्ट में क्या लिखोगे, तो लिखोगे समीकरण दो, समीकरण दो, उसके बाद समीकरण चार तथा समीकरण छह से, लास्ट में ये लिखना है समीकरण दो तथा समीकरण चार तथा समीकरण छह से यह स्पष्ट है कि प्रत्येक प्रत्येक यहां से लिखना धनात्मक विषम पूर्णांक six q plus one, six q plus three या सिक्स क्यू प्लस पाँच का रूप होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है। लास्ट में ये लिख देना है क्वेश्चन का स्टेटमेंट। समीकरण दो, चार तथा छह से यह स्पष्ट है कि प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक six q plus one, six q plus three या सिक्स क्यू प्लस पाँच का रूप होता है, जहां क्यू कोई एक पूर्णांक है। लास्ट में ये जरूर लिख देना दो लाइन में, नहीं तो नंबर कटेंगे। ठीक है बच्चों, ये लिख दिया आपने, आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न में आ जाओ। कह रहे किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या, क्या बोला गया यहाँ पर, अधिकतम संख्या क्या है जिसमें वे मार्च कर सकते हैं। देखो जब भी वर्ड में लिखा है ना न्यूनतम, तो न्यूनतम में समझ लेना कि एलसीएम निकालना है, ठीक है। नोट करके लिख लो कॉपी में, नोट क्या, अगर कहीं पर सेंस आ रहा है न्यूनतम का, तो सोचो कि हमें एलसीएम लॉशपा निकालना है, और अगर कहीं पर सेंस आ रहा है क्वेश्चन में अधिकतम का, ज़्यादा से ज़्यादा ऐसा कुछ लिखा हुआ आ रहा है, तो वहाँ निकालना है हमें एच सी एफ, मौशपा निकालना है। ठीक है, ये नोट करके कॉपी में लिख लेना। अब यहाँ तो हमने देख लिया कि भैया अधिकतम बोला है, यानी कि हमें प्रश्न में 616, 16 और 32 सदस्यों का क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। और अभी हम कौन सी विधि सीखे हैं, अभी हमने सिर्फ यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम ही सीखा है, तो उसी की मदद से ही निकालेंगे। इसके बाद वाली जो प्रश्नावली है, ठीक है, हालांकि Bihar board में और झारखंड बोर्ड में प्रश्नावली 1.2 है, लेकिन बा, बाकी बोर्ड्स में हिंदी मीडियम में वो 1.1 है, तो वो ऑलरेडी मैंने बढ़ा दी है, जिसके लिंक्स मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके ज़रूर देख लेना। मस्त मक्खन की तरह समझा रखा है। ठीक है, नई NCERT बुक में वो 1.1 है, लेकिन पुरानी NCERT बुक में 1.2 है। पुरानी और नई दोनों करा रखी है, मैं प्लेलिस्ट अलग से बना के डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आपको खोजने की दिक्कत नहीं पड़ेगी। ठीक है, चलिए तो यहाँ लिखेंगे प्रश्नानुसार हमें जो निकालना है, लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्न के अनुसार जो हमें निकालना है वो निकालना है कि भैया हमें ना एचसीएफ निकालना है 616 और 32 का। ठीक है, इसका हमें एचसीएफ निकालना है और जो एचसीएफ आएगा वही हमारा उत्तर होगा। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से, एल्गोरिथम से। ठीक है, ये हमने लिख दिया। सबसे पहले हम क्या करते हैं भैया, सबसे पहले जो बड़ा होता है उसको बाईं तरफ रखते हैं और जो छोटा होता है उसको हम दाईं तरफ रखते हैं। ठीक है, उसके बाद हम क्या करते हैं भैया, भाग देते हैं, और ये भाग हम छुपा के नहीं करते हैं, उसी पेज में ही दिखाएंगे टीचर को। हमें बत्तीस से भाग देना है छः सौ सोलह में, यहाँ दो संख्या यहाँ ले लेंगे, बत्तीस दूनी चौंसठ ज़्यादा हो जा रहा है भैया, तो बत्तीस से कम बत्तीस ही जाएगा। ठीक है, ग्यारह में से दो घटाएंगे नौ बचेगा, और पाँच में से तीन घटाएंगे दो बचेगा, उनतीस, ये छः नीचे आ जाएगा। फिर से भाग दो, बत्तीस नौ बार जाएगा है ना, और नौ दूनी अट्ठारह, हासिल लगा एक, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस और एक अट्ठाईस, घटाएंगे सोलह में से आठ घटाएंगे आठ बचेगा, सिर्फ कितना बचेगा, आठ ही बचेगा। कितनी बार गया भैया, ये गया था उन्नीस बार, और शेषफल कितना बचा, आठ बचा। तो ये बत्तीस और आठ, ये दूसरे स्टेप में आ जाएंगे। यहाँ हम लिखेंगे बत्तीस और यहाँ लिखेंगे आठ, आठ से भाग देना है बत्तीस में, आठ चौके बत्तीस, शेषफल क्या आ गया जीरो। तो कितनी बार गया भैया, चार बार गया, शेषफल आ गया जीरो। वह अंतिम संख्या, वह अंतिम संख्या जिससे हमने भाग दिया और हमें शेषफल जीरो मिला, वो अंतिम संख्या हमारी क्या है और क्या कहलाती है, क्या होती है, एचसीएफ होती है। तो हमें हमारा एचसीएफ कितना मिल जाएगा, आठ। अतः कितनी टुकड़ी में, अतः आठ टुकड़ी।
कितनी टुकड़ी में होगी? आठ टुकड़ी होगी। ये आपको आपका उत्तर मिल जाएगा। वेरी इजी क्वेश्चन है और बहुत ही आसान होने के साथ साथ ही इंपॉर्टेंट भी है। क्वेश्चन पढ़ोगे तो कितना बड़ा लग रहा है, हल में देखो कितना छोटा है। यहाँ पर कीवर्ड क्या है क्वेश्चन का? क्वेश्चन का कीवर्ड पता होना बहुत जरूरी है। ये हमारा कीवर्ड है क्वेश्चन का, अधिकतम संख्या। अधिकतम का मतलब क्या है? अधिकतम का मतलब है एचसीएफ से, और न्यूनतम का मतलब जब भी होगा वहां निकालना है एलसीएम। ठीक है, ऐसे प्रश्न हमने कर भी रखे होंगे, वहां हम करेंगे 1.2 प्रश्नावली में, नहीं NCERT बुक में 1.1 है। ठीक है, Bihar board वाले बच्चों को पुरानी ही पढ़नी है, पुराना सिलेबस सब कुछ। ठीक है, तो सब कुछ पढ़ा रखा है, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, सब कुछ पढ़ा रखा है। ठीक है, और 1.2 में हम H C F L C M सीखेंगे गुणनखंड विधि से, तो वह और, और आसान विधि है। ठीक है, टेंशन मत लीजिए। अगले प्रश्न में हम आ जाते हैं, क्या बोल रहे हैं? यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। कई लोग प्रमेय का प्रेमिका बोल देते हैं, उनको बड़े याद आती है अपनी प्रेमिका की, तो यहाँ भाई प्रेमिका को मिस मत करो, प्रमेयिका है यहाँ पर, का प्रयोग करके किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए three m three m plus one का रूप होता है, ये हमें बताना है। तो यहाँ पर एक मिस, यहाँ पर फिक्स क्या है देखो, तीन तीन, तो b के स्थान पर क्या है बच्चों, तीन है। ठीक है, b के स्थान पर क्या है हमारे पास, तीन है। देखिए सबसे पहले यहाँ मान लेंगे, माना b हमने मान लिया तीन है। अगर b तीन है इसलिए जो r का मान होगा जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, तीन से छोटा ही होगा, तीन नहीं हो सकता। ठीक, फिर यहाँ लिखेंगे यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन प्रमेय से। ठीक है, क्या होता है, a बराबर होता है बी क्यू प्लस आर. ऐसे क्वेश्चनों में ये चीज लगानी ही लगानी है। ठीक है, ये फिक्स कर लीजिए, जहां पर आर का जो मान होता है वो बी से छोटा होता है और जीरो या जीरो से बड़ा होता है। कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई परेशानी यहाँ तक नहीं होगी। ठीक है, अब आ जाओ केस वन। केस वन, यदि आर का मान हम क्या ले लें, जीरो ले लें, पहला केस, तो क्या हो जाएगा, ए का मान क्या हो जाएगा, बी हमारा क्या है, तीन फिक्स है और क्यू भी फिक्स है, आर की जगह क्या आ गया, बस जीरो आ गया। इस आर की जगह हमने एक बार जीरो रख दिया, तो ए बराबर क्या हो गया, तीन क्यू। ए बराबर क्या हो गया, तीन क्यू। प्रश्न में क्या बोला, जो भी आएगा उसका क्या करना है, वर्ग करना है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, वर्ग करने पर यहाँ लिख दोगे वर्ग करने पर, दोनों पक्षों में वर्ग करने पर।
तो वर्ग कर दोगे, ए का वर्ग हो जाएगा ए स्क्वायर और ये हो जाएगा थ्री क्यू स्क्वायर। तो ए स्क्वायर तीन का वर्ग होता है नौ क्यू स्क्वायर, ठीक। तो मैं क्या करूँगा, मैं मान लूँगा, माना माना क्यू स्क्वायर को मैंने क्या मान लिया, एम मान लिया, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री एम दिखाना, थ्री एम, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, एक सेकेंड बच्चों, तीन उभयनिष्ठ निकालो, थ्री क्यू स्क्वायर, मैंने थ्री क्यू स्क्वायर को एम मान लिया है क्योंकि थ्री एम के रूप में दिखाना है ना, तो थ्री मैंने तीन नौ से ना तीन उभयनिष्ठ निकाला, तीन तीन नौ, और थ्री क्यू स्क्वायर को मैंने थ्री क्यू स्क्वायर को एम मान लिया, तो ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा थ्री, और इसको हमने एम माना है, थ्री एम का रूप आ जाएगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी। केस नंबर वन। अब आते हैं केस नंबर टू में। Case number two, case number two, R के स्थान पर क्या ले लो बच्चों, एक ले लो, ठीक। तो क्या हो जाएगा यहाँ से ए बराबर क्या हो जाएगा, तीन फिक्स है हमारा, थ्री क्यू, आर की जगह पर एक आ गया। अब हमें क्या करना है, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में क्या करना है, वर्ग करना है। तो यहाँ लिखेंगे वर्ग करने पर, जैसे ही वर्ग करेंगे एक यहाँ स्क्वायर और इधर हो जाएगा थ्री क्यू प्लस वन का वर्ग, ठीक। आप जानते हो भैया ए प्लस बी का जो वर्ग का सूत्र होता है ना, वो होता है A square plus B square plus के टू ए बी, ये होता है। ये ए की जगह पर है और ये बी की जगह पर है। सूत्र लगाइए, ये हो जाएगा ए का वर्ग बी का वर्ग टू ए बी, तो ये हो जाएगा तीन तिया नौ क्यू स्क्वायर और ये हो जाएगा दो तिया छः क्यू और एक का वर्ग एक। यहाँ से देखो कम से कम तीन उभयनिष्ठ है, तीन तिया नौ क्यू स्क्वायर, तीन दूनी छः क्यू। अब मैं क्या करूँगा ना भैया, मैं इसको क्या मान लूँगा, मैं इसको एम मान लूँगा। माना एम मान लिया मैंने three Q square plus two Q को, तो ये फिर किस रूप में हो जाएगा, थ्री, इसको हमने क्या मान लिया, एम मान लिया और यहाँ पर है वन, तो ये हो जाएगा थ्री एम प्लस वन का रूप, जो कि हमें चाहिए। क्या थ्री एम प्लस वन का रूप चाहिए था। कोई दिक्कत सेकंड केस में? कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आ जाइए थर्ड केस में, केस नंबर थ्री।
यदि हम r का मान क्या लेते हैं, अगर मैं r का मान टू ले लेता हूँ, ठीक है, इसलिए a बराबर क्या हो जाएगा, थ्री क्यू, r की जगह पर दो आ गया। अब हमें क्या करना है, वर्ग करना है। प्रश्न में बोल ही रखा है कि वर्ग करो, है ना, तो वर्ग करेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा बच्चों, three q plus two. Okay, तो देखिए यहाँ पर खोल देंगे इसी सूत्र से, a square plus b square plus two a b यहाँ लगा देंगे, ये हो जाएगा ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग टू ए बी। देखिए इसको कैसे लिख सकता हूँ, तीन तिया नौ क्यू स्क्वायर, ये हो जाएगा दो दूनी चार तिया बारह क्यू, ठीक है, और ये आ जाएगा दो दूनी चार। अब इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, नाइन क्यू स्क्वायर, ठीक, ये हो जाएगा बारह क्यू, चार को मैं लिख सकता हूँ तीन प्लस एक, लिख सकता हूँ कि नहीं। अब मैं यहाँ से क्या निकालूंगा, तीन उभयनिष्ठ निकाल दूंगा, यहाँ से मैं तीन उभयनिष्ठ निकाल दूंगा, तीन निकालोगे तीन तिया नौ क्यू स्क्वायर, तीन चौके बारह क्यू, तीन एक कम तीन। और मैं इसको क्या मान सकता हूँ, मैं इसको m मान सकता हूँ, इसको मैं क्या मान लूंगा, m माना m बराबर three q square plus four q plus one, इसको हमने m मान लिया, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री, इसको हमने m माना है और ये प्लस में वन है, समीकरण नंबर तीन। कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो जो प्रश्न ने बोला था कि थ्री एम आएगा या थ्री एम प्लस वन आएगा, ठीक है, तो आप लास्ट में क्या करेंगे, लास्ट में क्या लिखेंगे, समीकरण एक, समीकरण दो तथा समीकरण तीन से यह स्पष्ट है कि यह स्पष्ट है कि किसी यहाँ से किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन का रूप होता है। बस इतना लिख देना है लास्ट में, ठीक है। ये स्क्रीनशॉट ले लेना और लास्ट में ये चीज़ लिख देनी है, क्वेश्चन का स्टेटमेंट लास्ट में लिखना है, नहीं लिखोगे नंबर कटेंगे, ठीक है। इतना करने के बाद अगर कंजूसी करोगे, आलस दिखाओगे लिखने में, तो नंबर कटेंगे। लास्ट में वो ज़रूर लिखना है, तभी आपके आंसर्स को कंप्लीट बना जाएगा, नहीं तो नहीं, ठीक है। अब आते हैं आखिरी प्रश्न, ठीक है, ये हमारा आखिरी प्रश्न है और वेरी इजी है। कई बच्चों ने, कई लोगों ने इसको बहुत बड़ा भी करके रखा है, बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन भाई क्वेश्चन पेपर होता है तीन घंटे का, अगर इसको मैं बड़े रूप में करके दिखाऊँ ना, इसी इकलौते क्वेश्चन को सॉल्व करने में पच्चीस मिनट लग जाएंगे। लेकिन नहीं, थोड़ा दिमाग का भी प्रयोग करना है। क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन, इससे पहले वाले प्रश्न में क्या था, वर्ग था, इस वाले प्रश्न में क्या बोला गया है, घन करो, दोनों तरफ घात पावर में तीन लेना है। अगर घन करते हैं तो वो nine m, nine m plus one या नाइन एम प्लस एट का रूप होता है, ये हमें बताना है। ये चीज़ हमें दर्शानी है, ये चीज़ हमें दिखानी है। सो देखिए कैसे होगा, ये चीज़ कैसे होगी। सबसे पहले देखो नौ अगर मैं ले लूँ, अगर बी तुम नौ ले लोगे तो नौ केस बनेंगे, और घन करने में तो अलग झमेला है। ए प्लस बी की घात तीन, a cube plus b cube plus three a b bracket में ए प्लस बी, इतना बड़ा कैलकुलेशन है। तो अब आपको सोचना है, क्योंकि बी तुम कुछ भी धनात्मक पूर्णांक मान सकते हो, क्योंकि यहाँ लिखा है ना सभी धनात्मक पूर्णांक के लिए इसी रूप का होता है। तुम बी ऐसा छोटा छोटा मानो कि जिसका घन करने पे नौ आ जाए, मतलब घन करने पे नौ उभयनिष्ठ निकाल पाओ, तो तुम वो क्या मान सकते हो, तो वो है तीन। बी में अगर मैं तीन मान लूँ धनात्मक पूर्णांक और बी की घात में तीन कर दूँ, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, तो कम से कम नौ आराम से उभयनिष्ठ आ जाएगा उसके अंदर, है कि नहीं? वही हमें चाहिए। तो थोड़ा सा दिमाग लगाना है। मैंने मान लिया, माना बी, बी हमारा धनात्मक पूर्णांक है तीन, अगर बी का मान तीन है इसलिए हमारा आर क्या हो जाएगा, जीरो होगा, वन होगा, टू होगा, तीन ही केस बने। अगर आप गलती से भी नौ ले लेते हो बी का मान, तो आपके नौ केस बनेंगे, कहाँ तीन और कहाँ नौ, समय का अंतर सोचो कितना होगा फिर। हालांकि इसमें भी वही नंबर पूरे मिलेंगे, वो नौ स्टेप में करोगे तो भी नंबर पूरे मिलेंगे, समय का फेर है, ठीक है। तो यही करना है, नौ वाला नहीं करना है, ठीक। सबसे पहले आ जाते हैं, यहाँ लिखेंगे यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन से, यूक्लिड लेम्मा से हमारे पास ए बराबर क्या होता है, बी क्यू प्लस आर होता है, ठीक है, जहां आर का जो मान होता है वो बी से छोटा होता है और जीरो या जीरो से बड़ा होता है, ये हम भली भांति जानते हैं, ठीक। तो पहले केस हमने बी को फिक्स कर दिया है, बी को फिक्स कर दिया ना तीन, तो यहाँ लिखेंगे केस वन, केस वन, यदि आर का मान क्या लेते हैं जीरो, पहला केस, तो हमारा ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, देखो बी हमारा फिक्स है तीन, क्यू फिक्स है अपनी जगह, आर की जगह पे पहला केस ले लिया जीरो, तो ए का मान आ गया तीन क्यू, ए का मान क्या आ गया भाई, ए का मान आ गया तीन क्यू। अब हमें क्या करना है प्रश्न के अनुसार, घन करना है, तो यहाँ लिखेंगे घन करने पर, दोनों पक्षों में घन करने पर, जैसे ही घन करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए की घात तीन और इधर हो जाएगा तीन की तीन क्यू की घात तीन, तो ये आ जाएगा तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, क्यू की घात तीन, यहाँ नौ ओपन निकाल दो, नौ तीन सत्ताईस। ठीक है, प्रश्न में बोला है nine m nine m plus one, nine m plus eight, इसी रूप का दिखाना है आपको। तो हम क्या करेंगे कि भैया इसको मान लेंगे एम, माना, यहाँ लिख देता हूँ, माना थ्री क्यू की घात तीन को हमने एम मान लिया, तो ये क्या हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा नाइन एम और इधर हमारा क्या है ए की घात तीन। समीकरण नंबर एक बोला था किसी भी धनात्मक पूर्णांक का घन nine m, nine m plus one, nine m plus eight, तो उनमें से एक का तो हमने दिखा दिया कि भैया ये नाइन एम प्लस वन के रूप में आ गया है। ठीक है, अब बात करेंगे अगले केस नंबर टू पे आ जाओ। केस नंबर टू, यदि यदि आर का मान मैं लेता हूँ वन, तो ए का मान क्या हो जाएगा थ्री क्यू, आर की जगह पे वन आ गया, आर की जगह पे क्या आ गया वन। अब हमें क्या करना है, अब हमें लेना है घन। ठीक है, घन करने पर, दोनों पक्षों में घन करने पर क्या हो जाएगा, देखो यहां से हो जाएगा ए की घात तीन और ये हो जाएगा थ्री क्यू प्लस वन की घात तीन। ठीक है, ये हो गया। कोई भी डाउट हो एक बार दोबारा जरूर देखें। देखिए सूत्र आपको पता होगा कि a प्लस बी की घात तीन का सूत्र क्या होता है, a cube plus b cube three a square b plus three b square a. ये हमारा सूत्र होता है। ये हमारा ए के जगह पर है और ये हमारा बी की जगह पर है। ठीक, सूत्र में लगाओ, ये आ जाएगा ए की घात तीन प्लस बी की घात तीन, फिर आ जाएगा थ्री ए स्क्वायर गुणे में आपका आ जाएगा बी, थ्री बी स्क्वायर गुणे में आ जाएगा आपका ए।
ठीक, नौ उभयनिष्ठ चाहिए, कहाँ से आएगा, यहाँ से आ जाएगा नौ, यहाँ से आ जाएगा नौ, और यहाँ से भी आ जाएगा आपका नौ उभयनिष्ठ। ठीक है, पहले इनको साथ में रखते हैं। यहाँ से देखो तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, क्यू की घात तीन, फिर देखो तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, क्यू स्क्वायर, और ये आ जाएगा तीन तिया नौ, और ये आ जाएगा क्यू, और एक की घात तीन करोगे एक ही आएगा। और यहाँ से कम से कम आपका, एक सेकंड एक सेकंड, तीन तिया नौ ना, तीन क्यों लिख दिया, तीन तिया नौ। अब यहाँ से हमारा नौ कम से कम उभयनिष्ठ है, नौ निकालो उभयनिष्ठ, नौ तिया सत्ताईस, क्यू की घात तीन, नौ तिया सत्ताईस, क्यू स्क्वायर, और नौ एक कम नौ, यहाँ सिर्फ क्यू बचा। ठीक, मैं क्या करता हूँ, इस वाले को पूरा क्या मान लेता हूँ, एम। जैसे इसको मैं एन एम मानूंगा तो ये किस रूप का हो जाएगा, नाइन एम प्लस वन का रूप हो जाएगा, जो कि हमें चाहिए। नाइन एम प्लस वन का रूप हो जाएगा। और यहाँ लास्ट में लिख देना माना, माना एम बराबर एम किसको माना है, three cube three Q square plus one, इसको हमने क्या माना है, एम माना है। हो गया। अब आ जाते हैं case number three. Case number three, ये जो क्वेश्चन है ना बच्चों, ये आपके पाँच नंबर में आ सकते हैं और पूछा गया है, पाँच नंबर में ये आ सकता है। अगर किसी साल यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम नहीं आ जाता, जो कि आता तो है ही दो नंबर में, अगर ये क्वेश्चन आता है तो ये पाँच नंबर में ही आता है। ठीक है, पाँच नंबर में ही आएगा और पूछा गया है भाई, ये मैं ऐसे नहीं बता रहा हूँ, पूछा गया है। ठीक है, केस नंबर थ्री हमारा क्या है, अगर आर का मान आप दो मान लोगे, यदि आर बराबर दो है तो ए का मान क्या हो जाएगा, थ्री क्यू, और आर की जगह पे रख दिया हमने दो। हमें क्या करना है, अब घन करने पर दोनों पक्षों में, ठीक है, घन कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ए की घात तीन और ये हो जाएगा थ्री क्यू प्लस टू की घात तीन। ठीक है, ये आपका ए की जगह पर है और ये आपका बी की जगह पर है। घन करो तो ये हो जाएगा ए की घात तीन, बी की घात तीन, थ्री ए स्क्वायर गुणे में बी थ्री बी स्क्वायर गुणे में ए। ठीक है, अब देखो इसको साथ में रखो, तीन दिया नौ दिया सत्ताईस, क्यू की घात तीन, यहाँ से आ जाएगा तीन दिया नौ दिया सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन, सत्ताईस गुणे में दो क्यू स्क्वायर, और यहाँ से आ जाएगा तीन तिया नौ, नौ तीन तिया नौ और गुणे में है चार क्यू, और ये दो की घात तीन, ये आ जाएगा आठ। ठीक, अब ध्यान से देखो, यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से नौ आराम से निकल जाएगा उभयनिष्ठ, नौ से आराम से निकल जाएगा उभयनिष्ठ। नौ निकालो तो नौ तिया सत्ताईस क्यू स्क्वायर, नौ बाहर निकालेंगे, नौ तिया तीन दूनी छः, छः क्यू स्क्वायर, यहाँ से नौ बाहर निकालेंगे तो यहाँ बचेगा चार क्यू, और ये प्लस में क्या है बच्चों आठ। तो मैं क्या इसको क्या मान सकता हूँ, इसको m मान दूंगा, एक ही का तीन, ये हो जाएगा नाइन एम, और ये क्या है बच्चों एट है, तो ए क्यूब क्या हो जाएगा नाइन एम प्लस एट। समीकरण नंबर तीन ये हम यहाँ लिख देंगे। तो अब लास्ट में क्या बोलोगे, समीकरण एक तथा दो तथा तीन से यह स्पष्ट है कि कि प्रत्येक प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक का घन nine m, nine m plus one, nine m plus eight का रूप का होता है। ठीक है, लास्ट में ये स्टेटमेंट आप लिख दोगे तो ये क्वेश्चन भी आपका आराम से बन गया। तो मैंने आपको ये जो प्रश्नावली है मस्त मक्खन की तरह समझाते हुए वन शॉट वीडियो में मैंने आपको बता दिया। मैं ऐसा टीचर नहीं हूँ जो आपके क्लास में आएगा और बकवास करके वीडियो की लेंथ बढ़ा देगा, आपका टाइम वेस्ट करेगा। नहीं, हा हू हा हा हू हू करने वाला टीचर मैं नहीं हूँ बच्चों। मैं आपको आऊँगा, चीज़ें समझाऊंगा, प्यार से बढ़ा के सिखा के जाऊँगा। ठीक है, मैं बकवास करने वाले टीचर में से नहीं हूँ। सब कुछ पढ़ा दिया है, लिंक्स मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। किसी भी चीज़ की अगर आपको ज़रूरत हो बच्चों तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, किसी भी विषय की। ठीक है, बाकी अपना ख्याल रखें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, नोटिफिकेशन बेल पर ज़रूर प्रेस करें। जय हिंद, मिलते हैं आपसे नए वीडियो में।